चलिए आज मैं आपको मोटो जी 32 वर्षेस वीवो टीवन एक से स्मार्टफोन के बीच में कमपेर देन करके बाता हूँ कि आपको अपनी नीड के साफ से कौन से स्मार्टफोन बाय करना चाहिए जिसे खरीदने के बाद आपको बाद में पच्टाना ना पड़े तो वीडियो को पूरा जरूर देखना सबसे पहली बात तो कोई इस दोनों स्मार्टफोन की प्राइस बिल्कु सेम टू सेम है प्लस LCD दिसप्ले सिसमा आपको 98 बिल जाता है कर पर इसमें आन्प 19.8 पर संसका स्क्रेंट गौडी रेश्योग मिलेगा वहीं वहीं वीओ टीवन ड expect कॉछल इंचेज की summit PLUS she देखनो मिलेगी जिसमें आपको 98 कि रफ्रेश्ट मिल जागा इसमें 11па 6.6% का screen to body ratio देखने हुक मिलेगा motorola में आपको punch hole cutout मिल जाता है Vivo में आपको notch देखने हुक मिलेगी guys display की quality आपको Vivo T1X में अच्छी देखने हुक मिलेगी बड़ जो display का front size है न वो देखने में आपको motorola में ज्यादा बेटर लगेगा because उसमें punch hole cutout दिया गया है दोनों smartphone के अगर cameras की बात की जाए तो motorola में आपको 50MP का triple rear camera setup मिल जाएगा जिसमें आपको 50MP का मिलेगा primary camera, 8MP का ultra wide sensor और 2MP का micro sensor देखने हुक मिलेगा वहीं बात करूं Vivo T1X के rear camera की तो इसमें आपको 50MP का dual rear camera setup मिलेगा जिसमें आपको 50MP का मिलेगा primary camera, 2MP के समें आपको depth sensor मिल जाता है दोनों smartphone के अगर front camera इसकी बात करूं तो motorola में आपको मिलेगा 16MP का front camera Vivo में आपको मिलता है cable 8MP का front camera दोनों smartphone से आप 1080p के साथ में 30fps में video recording कर तक तो camera wise अगर मैं बात करूं तो आपको Moto G32 में better quality देखने हुक मिलेगी विकास इसमें आपको rear side में भी 3 sensor देखने हुक मिल रहे है और front side का sensor है आपको as compared to Vivo थोड़ा बड़ा मिल जाएगा motorola में दोनों के अगर मैं performance की बात करूं तो दोनों smartphone में आपको बिल्कुल सेम टूसम प्रोसेसर मिल जाता है दोनों में ही आपको OctaCore का Qualcomm Snapdragon 680 का processor देखने हुक मिलेगा जिसमें आपको 6NM architecture वाली chipset देखने हुक मिलती है दोनों में ही आपको Adreno 610 का GPU देखने हुक मिलेगा दोनों में यह आपको Android 12 मिल जाता है और दोनों में यह आपको latest update मिल जाएंगा Android के अब आप में से काफी सारे लोग यह सोच रहे होंगे कि performance वाइस कौन से smartphone पर्चेस करना चाहिए तो चली मैं आपको वो confusion भी clear कर देता हूं करने को option मिलेगा अगर आप 6GB वाला वीव को स्मार्टफोन पर्चेस करते हो तो आपको 2GB एक्सेंट करने को option मिलेगा तो स्मार्टफोन मैं आपको रेकमेंड करूंगा वीवो टीवन एक्स स्मार्टफोन विकास इसमें आपको थोड़े से अपग्रेड़ेट फीचर्स देखने होग मिल रहे हैं दोनों की बैटरी और फास्ट चार्जिंग की बैटरी मिलेगी मोटरोला में आपको 33W की फास्ट मिलेगी तो फास्ट चार्जिंग वाइस मोटरोला बेनर रहेगा बट बैटरी आपको दोनों में सेम मिलेगी और दोनों ही स्मार्टफोन में आपको 3.5 mm का audio jack भी मिल जाएगा अगर आप वीडियो कितने ध्यान से देखरों वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक जो कुष्टा मैंने आपको सारा कुछ बता दिये वीडियो पसंद आए रही लाइक करकर गरू जाना और इसी तरह ही और वीडियो देखने चाहते हो चैनलों को सब्सक्राब भी कर लेना नीचे लाल बाला बटन दखाई दे रहा हुआ उसको प्रेस कर लेना